आपका स्वाज़त है आपके लिए लेकर आया हूँ TGT भूगल में 20 साल मैदान के बारे में हम लोग आज चर्चा करेंगे देखिए अब तक कि हम अपने सारे वीडियोज में यह हमने आपको चर्चा किया जैसे भारत के बहुतित पर्दिस के बारे में हमने आपको बताया थ पिछले वीडियोज में आपने देखा होगा कि भारत के बहुतित पर्दिस में हमने कहा कि भारत के बहुतित पर्दिस और यहां पर हम बात करते हैं तो अब तक हमने आपको उत्तर पर्वतित पर्दिस के बारे में बताया था अब हम यहां पे चलेंगे उत्तर पर्वतित प्रवतिये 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 प् जानी के बारे में कि यह है कहां और इसका निर्मार कैसे हो देखे भारत का सबसे पुराना भुभाग यही है प्रायदीपिये यह है प्रायदीपिये पठार जो भारत के सबसे पुराने भुभागों में से एक है जब ये प्राइदीपिये पढ़ार यानी भारती प्ले का जब तेथि सागर अर्था जहां आज उत्तर परवतिये प्रदेश का मालवा ये परवतों के रूप में ये उपर की और उठे गया ये ये उपर की और ये उठे गया जो बना उत्तर परवतिये प्रदेश के रूप में जाना गया और ये भुभाग प्राइदीपिये पठार पठार देखिए एक ची मैं आपको बता दू कि ऐसा भुभाग जो तिन तरफ से जल से और एक तरफ से अस्थल से गिरा होता है उसे रहते हैं लेकिन अब बात यह होती है कि प्रठार होते क्या है तो थोड़ा हम आपको विसाल मैदान बता रहे हैं इस पहले कि देश सिख्खम चल्चा कर देए जैसे देखिए ये चीजे आप जो देख रहे हैं ये चीजे यह देखिए यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि जिसकी उचाई पंदरा सो मितर से अधिको उसे परवत कहते हैं परवत और जिसकी उचाई पंदरा सो से एक हजार मितर के बीचो उसे पठार कहते हैं सरी पहाडी कहते हैं पहाडी कहते हैं जिसकी उचाई पंदरा सो सरी एक हजार से छे सो मितर के बीचो उसे पठार कहते है पठार और जिसकी उँचाई 600 मितर से कम हो उसे मैदान कहते हैं मैदान और यह उँचाई मापी कहां से जाती है तो समुद्र तल समुद्र तल समुद्र तल तल में एक होता है तल और एक होता है नितल तल का मतलब होता है उपरी हिस्सा और नितल का मतलब होता है निचला हिस्स तो सी लेवल जो है जीरो मिटर ले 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 लेते हैं तो हमारा सी लेवल स्छे नहीं सिल्गी देए तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो हमने यह कहा कि परवत, पहाड़ी, पठार, मैदाँ तो यहाँ पर अगर बात करते हैं तो उचाई के अधार पर तो हमने बता दिया लेकिन एक चीज़ और पठार तब कोई कहे आपके कि पामीर का पठार और तिबत का पठार जिसकी उचाई और 3800 और 4200 मितर है तो वो क्यों नहीं परवत हो जा रहा है तो यह कंडिशन और क्या होता है सपाट होता है यही कारण है कि इतने उंचे होने के बावजूर भी उसे पठार तो वही चीज़े मैंने आपको यहां पर रखा कि ऐसा भुभाग जो तीन तरफ से जल से और एक तरफ से अस्थर से गिरा उसे क्या करते हैं प्राइदीब करते हैं और उसी छित् क्यों चाई एक हजार से छे सौ मिटर के बीच हो वह पठार के रूप में फैला है इस देश भुभाग प्राइदीब के पठार के मद्ध में फैला हुआ है जिसका विस्तार साथ लाक वर्ग किलो मिकर छेतर में हैं लेकिन जहां आज उत्तर पर आज जहां विसाल मैदान है वहां कभी विसाल गर तो हुआ करता था विसाल गर तो हुआ करता था तो घड़ा हुआ करता था जैसे एक जामपल में हम लों ले ले लेते हैं जैसे कोई बच्चा जो है छोड़ा सा बच्चा बालू पर जब खिलता है तो पैर लगा के दोनों और से बाल बाल लेता है तो वही बालु पूना सरकता हुआ उसी गढ़े में जागर के भर जाता है। अगर कभी परिच्छा में ये पूछा जाए कि बिसाल मैदान की गहराई कितनी है अगर ये पूछा जाए तो बिसाल मैदान की गहराई कितनी है। गहराई जो दो हज्जार मिटर है। बिसाल मैदान की गहराई दो हज्जार मिटर है। लेकिन हम etesक गहराई की बात करते हैं। तो इसकी औसत गहराई जो ये 600 मिटर है तो विसाल मैदान की औसत गहराई 600 मिटर है अब आईए अगर हमें इसे बताना होगी हम किसी कैसे बताए या कैसे इसको हम जाने तो ये हम तहेंगे कि आज जहां विसाल मैदान है वहां कभी विसाल कर तो हुआ करता था लेकिन आज से लगभग एक लाख वर्स पुर्व एक यूग था जिसका नाम था क्वार्टनरी यूग में उत्तर प्रवतिय प्रदेश से निकलने वाली नदियां अपने साथ लाए हुए मालवा को यहां निच्छे पिती जिसे इस मैदान का ने निर्मार्ट हो गया लेकिन इस मैदान की आगे अगर हम लोग बात करते हैं तो इस मैदान को पनावट के अधार पर जो है निम्न भागों में पाटा गया है आईए इस मैदान में का निर्मार्ट कैस जो हुआ उसका हम डाइग्राम एक देखते हैं कि हम मैदान बना कैसे नदिया लाला के लाला के यहाँ पर छोड़ दे क्या होता है। सुरू आती दोर में नदी का बेग जो होता है। अती तिबर होता है जब तिबर होता है नदी का बेग। तो जैसे ही घाटी से नदिया बाहर की और निकलती है तो नदिया जो है अपने साथ लाए हुए बड़े बड़े चटानों को अपने मार्ग में छोड़ देती है क्योंकि घाटी के बाहर निकलने पर आयतन अधिक हो जाने के कारण नदी के बेग में कमी आती है जिस कारण बड़े बड़े चट्टानों को अपने मार्ग में छोड़ देती है। इस तरह से जो मैदान बनता है उसे कायाता है भाभर का मैदान जहाँ जहाँ नदियां कई धाराओं में पट जाती है और नदियां लुक्त अवस्था में दिखाई देने लगती है। तो ऐसे मैदान को भाभर का मैदान कहा जाता है जो ही माले के अगरवाग में या किवाली के अगरवाग में पाई जाती है। इसके बाद जब नदी आगे की और बढ़ती है तो अपने साथ छोड़े छोड़े कंकर पत्थर को ले करके आगे की और बढ़ती है क्योंकि बड़े बड़े चटारों तो वहीं पर छोड़ दी और ये जो पूना भावर की लुप्ट नदिया दो या दिम्धाराओं में भिखाई देने लगती है इस कंकीडीले मैदान को तराई का मैधान करते हैं जैसे पिलीवित, लखिमपूर, बहराईच, गोंडा, सरावस्ती, महराजगंच के अलावा बिहार के उत्री भाग, पच्छिम मंगाल के उत्री भाग, असम घाटी में इस प्रकार के मैदान पाई जाते हैं और इस मैदान में जल जमाव के कारण प्रकिर्दत बीमारिया जैसे मलेरिया, हाइलेरिया, टाइफाई, घेगारो, जैसी बीमारिया इस तराई प्रदेस में पाई आते हैं यही नहीं तराई की जो मिट्टियां हैं उसमें जो चूने की अधिक्ता के कारण इस प्रदेश का मुख्य फसल जो होता है गन्ना होता है। जब यह नदी आगे की और बढ़ती है ते इसमें मालवा ढोने की छमता कम हो जाती है या अपने साथ लाए हुए मालवा का जमाओ जहां तहां जहां तहां करने लगती है जहां एक समय बाद नदी का जल नहीं पहुंचता है ऐसे मैदान को पुरानी मिट्टी का मैदान यहीं नहीं जिन छेत्रों में हर साल बार्ह का पानी ये पहुंचता है जब बार का पानी पहुंचेगा तो जब बार का जल अस्तरski होता है धीरे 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 कम होता है तो उन छेत्रों में जो नवीन मिट्टियों का विस्तार होता है, जब उन छेत्रों में नवीन मिट्टियों का विस्तार होता है, तो उसे कहा जाता है, खादर का मैदान, जो गंगा यमुना बेसिन में पाए जाते हैं, बेसिन का आर्थ होता है, कछार, गंगा यमुना के कछ जिस का होते हैं तो इस तरह से मारे भीषाल मैदान निर्माण का इसा भी मिदान यह तरह से हुआ है जो इसेरों का अमने क्या उस स्कार मैधान है जो है प्राइ बीपिये पठार के मद्द्द साथ बत्मलों साथ लाख वर किलो मिटर में फैला है जिसका निर्मार कम हुआ था तो कौार्टरी यूग में गंगा यमुरा गंगा ब्रंपोत्र सिंधू और उनकी सहायक नदियों द्वारा लाएगे मालवा के जमाव से हुआ है और इस मैदन को बनावट के अधार पर चार वागों में बार दिया। वाबर का मैदन, तराई का मैदन, बांगर का मैदन और खादर का मैदन। इस तरह से फिसाल मैदन का निमार का हुआ है। गर आप और भी विश्तित जनकारिया चाहते हैं तो हमारे चंदरा इंट्रीट के वार्सक नमबर पर आप मेसेज किजिए हमारा वार्सक नमबर 911 8516503 है इसे आप मेसेज किए आपको इसे विश्तित जनकारिया दी जाएगी और आपको ये हमारा जो ये जो हमारा वीडियो बेहतर लेगे तो आप लाइक कीजिए सब्क्राइब कीजिए तब तक के लिए धन्यबाद और हम मिलेंगे अगले चैप्टर में जिसका नाम होगा प्राय दीतिये पठार और पहाडिया तब तक के लिए गुद्लाइक